Hello my dear student, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं aashish kushwah आप सभी का embibe पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी? मैं उम्मीद करता हूं आप सबकी स्टडी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग पर डे 5 पीएम पर यहाँ पर इकट्ठे होते हैं और हम लोग यहाँ पे Biology के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। तो जी हाँ, हम लोग फिर से आ चुके हैं जिसमें हम Biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, जल्दी से इसे पढ़ लीजिए और बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर। यहां पर मैंने एक एनिमेशन भी लगाया हुआ है, एक सॉरी माफ कीजिएगा, एक एनिमेटेड एनिमेशन की एक इमेज निकालकर आप लोगों के लिए लगाई हुई है, तो आप उस इमेज को देख के शायद आप लोग आइडिया लगाएं। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। और जो भी स्टूडेंट्स हमारे यहाँ साथ जुड़े हुए हैं प्लीज एक बार मुझे कमेंट करके बता दें आवाज वगैरह प्रॉपर आ रही है आप तक जी। तो यहां पर आप लोगों ने क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा। क्वेश्चन क्या है? एक a malarial drug which is an artificial substitute of bark of cinchona is. Malaria की दवा सिनकोना की छाल का कृत्रिम विकल्प है। बताइए क्या होगा आंसर। हेलो रानी जी, हेलो धनंजय जी। देखिए हमें यहां पे दिया गया है क्लोरोमाइसिटीन। एक्चुअली क्लोरोमाइसिटीन क्या है? ये एक ब्रांड नेम है। ये क्या है? ब्रांड नेम है। और ये दवाई इस्तेमाल होती है, आप लोगों ने सुना होगा जब हमारी आईज वगैरह में दिक्कत हो जाती है तो ये क्या है? आई ड्रॉप है। ये क्या है? आई ड्रॉप है, है ना। ये क्या है? ये आई ड्रॉप आप इसे बोल सकते हैं। तो इसको कैंसिल कर दीजिए। उसके बाद हमें दिया गया है यहाँ पे, हाँ बिल्कुल सही रानी आंसर दे रहे हैं आप। यहां पर दिया गया है टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन। तो ये क्या है? ये एक एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है, एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है। मोस्टली ये किस बीमारी में दी जाती है अगर मैं बात करूं तो आप लोगों ने एक बीमारी सुनी होगी निमोनिया, जो कि बैक्टीरिया की वजह से होती है। निमोनिया जो कि बैक्टीरिया की वजह से होती है, तो यहां पर यह दी जाती है, एंटी बैक्टीरियल है। उसी तरीके से एम्पीसिलीन, एम्पीसिलीन भी क्या है, एक तरीके से पेनिसिलिन आप लोगों ने सुना है, उसी का ये एक विकल्प है। तो ये भी एक एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन ही है, ठीक है। एम्पीसिलीन जो दी जाती है, आप लोगों ने सुना होगा एक बीमारी है जो कि वायरस और मेनिनजाइटिस बैक्टीरिया और फंगस तीनों की वजह से होती है। तो मेनिनजाइटिस में ये दी जाती है, जिसमें बैक्टीरिया वाला मेनिनजाइटिस जो होता है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है, वायरस वाला उतना खराब खतरनाक नहीं होता है। हाँ रानी जी, ये कुनैन का अल्टरनेट है क्लोरोक्विनिन। जैसे आप लोग अल्टरनेट का मतलब समझिए, जैसे आप लोग दवाई लेने गए तो आपने कहा कि सर हमारे हमें बुखार है, हमें आप एक काम करिए पैरासीटामोल दे दीजिए, तो वो आपको क्या कहेगा कि जी पैरासीटामोल तो नहीं है, आप ब्रूफिन ले लीजिए। तो इस तरीके से क्लोरोक्विनिन जो है ये एक तरीके से सब्स्टिट्यूट है, मतलब इसके बदले ये नहीं तो वो। क्लियर? तो यहां पर आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर आप लोगों का आंसर होगा क्लोरोक्विनिन। क्लियर है सभी को? और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है सिलिकोसिस is आ, सिलिकोसिस एक है किडनी से रिलेटेड डिजीज है, लीवर डिजीज है, लंग्स डिजीज है, या फिर न्यूरोलॉजिकल डिजीज है। न्यूरोलॉजिकल मतलब ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड डिजीज है। बताइए। देखो मैं आप लोगों को समझाता हूं, एक्चुअली ये सिलिकोसिस जो है ना ऐसे लोगों को बहुत हो जाती है जो ऐसी जगह काम करते हैं जहां पे सिलिका की डस्ट हो, सिलिका की डस्ट जहां पर ज्यादा होती है तो उनको ये प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, क्या होता है, एक बड़े अमाउंट में, लार्ज अमाउंट, एक बड़े अमाउंट में, लार्ज अमाउंट में जब हम इनहेल करेंगे, इनहेल करेंगे यही सिलिका के डस्ट, तो फिर क्या होगा, ऐसे पर्सन को जो है सिलिकोसिस हो जाएगा। क्लियर है? हाँ धनंजय बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं जी। लीवर नहीं रानी, लीवर नहीं होगा इसका आंसर, आप इसका आंसर लंग्स देंगे। क्या देंगे? लंग्स देंगे जी। अशोक जी का आंसर बिल्कुल सही है, तो लंग्स आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी। And next question is, in coronary arteries bypass surgery the blood vessels to be used as a graft has to be. Hindi में देख लीजिए, कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिकाएं ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती हैं वह होती है क्या? वेन जो कि लेग में पाई जाए, या आर्टरी जो फोर आर्म, फोर आर्म हमारा ये हिस्सा होता है, फोर आर्म में पाई जाए, देखिए इधर इस तरीके से फोर आर्म हो गई, ठीक है, यहां पर, और the artery from mammary region of chest, बिल्कुल, या फिर एनी ऑफ दीज। ठीक है, देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूं होता क्या है। आप लोगों ने सुना होगा ये क्वेश्चन आप लोगों का आया भी था लास्ट ईयर, जो हमारा CDS हुआ था, जो CDS 1 लास्ट ईयर था, CDS 2 की बात नहीं कर रहा हूं, CDS 1 की बात कर रहा हूं, उसमें जो है जब हम मैचिंग कर रहे थे तो मैचिंग में ये क्वेश्चन आया था। कोरोनरी आर्टरीज जो होती हैं, कोरोनरी आर्टरीज जो होती है ये pure blood, O two blood, O two blood provide करती है किसको? हमारे हार्ट को। ठीक है, हमारे हार्ट की किसको? हार्ट की भी मसल्स को प्रोवाइड करती है। और यही कोरोनरी आर्टरी है, अगर ये चोक हो गई यानी क्लोज्ड हो गई, बंद हो गई, तो इसी से क्या होता है, हार्ट अटैक आ जाता है।
हार्ट अटैक आ जाता है। तो इस केस में क्या होता है, यहाँ पर जो होता है बाईपास सर्जरी करनी पड़ती है। तो ऐसे में आप लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे में आप लोग यहाँ पर आंसर जो लगा सकते हैं वो एनी ऑफ दीज, यानी इनमें से किसी एक को भी यूज किया जा सकता है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं रानी जी, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, keeping pigs away from human settlement help in eradication of, ठीक है, सुअरों को मानव बस्तियों से दूर रखने से डैश का अनुमूलन में मदद मिलती है। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यहां पर हमें बहुत सारे फैक्ट्स दिए गए हैं, मैं आप लोगों को सभी फैक्ट्स बहुत ही आराम से और डिटेल से समझाता हूं। देखिए समझिएगा, एक्चुअली होता क्या है, यहां पर चीजों को समझिएगा। मलेरिया जो होता है ये प्रोटोजोआ की वजह से होता है, प्रोटोजोआ, ठीक है। और इसमें जो पैरासाइट होता है ये होता है प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम फैल्सिपुरम, ठीक है। और इसमें जो होता है प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ये होते हैं। बात समझ में आ रही है? और ये मलेरिया किसकी वजह से होता है? ये मलेरिया होता है मॉस्किटोज की वजह से, जब मच्छर काटते हैं तब होता है, मॉस्किटो बाइट से। अच्छा, आप लोगों से पूछा जा सकता है कि इसमें मॉस्किटो कौन सा इस्तेमाल होता है, मतलब कौन सा मॉस्किटो इसमें काट के जाता है, तो आप कहेंगे कि ये एनोफिलेज मॉस्किटो होता है जो काट के जाता है, है ना, और ये भी फीमेल होता है। तो आई होप आप लोगों को मलेरिया यहां पर समझ में आ गया होगा। तो मलेरिया आप लोगों का आंसर नहीं बनेगा। अच्छा, पोलियो की अगर मैं बात करूं तो पोलियो वायरस की वजह से होता है, और इसके वायरस का नाम भी क्या होता है, पोलियो वायरस ही होता है। मतलब पोलियो के वायरस का नाम भी हम क्या कहते हैं, पोलियो वायरस, ठीक है। और ये ड्रॉपलेट्स की वजह से होता है, दूषित खाना खाने की वजह से होता है। तो हमारे ए और डी ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकते, हम लोगों ने देख लिया कि हमारा आंसर ए और डी तो बिल्कुल नहीं हो सकता है, तो इसको हम इग्नोर कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है, इसको हम इग्नोर कर देते हैं ए और डी को। अब यहाँ पे दिया है एलिफेंटाइसिस। एलिफेंटाइसिस क्या होता है आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं, हाथी जैसा पांव हो जाता है, यानी कोई एक पैर जो है ना वो काफी मोटा हो जाएगा। तो एलिफेंटाइसिस का एक और नाम भी होता है, जल्दी से बताइए दूसरा नाम क्या होता है, अदर नेम, जल्दी से बताइए, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। एलिफेंटाइसिस का एक दूसरा नाम भी होता है, तो इसका जो दूसरा नाम होता है ये होता है लिम्फेटिक, लिम्फेटिक।
लिम्फेटिक फाइलेरियासिस। क्या इसका दूसरा नाम होगा? इसका दूसरा नाम होगा लिम्फेटिक फाइलेरियासिस। ठीक है, बात समझ में आ रही है आप लोगों को? लिम्फेटिक फाइलेरियासिस इसका दूसरा नाम होगा। अब आप लोगों को यहां पर यह भी बताना है कि एलिफेंटाइसिस जो होता है ये किस वेक्टर की वजह से होता है। चलिए एक बात जल्दी से बताइए, कौन सा वेक्टर होता है जिसकी वजह से ये होगा? पैरासाइट बताइए। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं रानी जी, हाँ मॉस्किटो के काटने से होता है। वेरी गुड वेरी गुड। तो देखो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, टेंशन मत लो, मैं आपको सारी बात समझा देता हूँ। एलिफेंटाइसिस जो होता है ये होता है लिम्फेटिक फाइलेरियासिस होता है, और ये एक तरीके से मैं बात करूं तो इसमें क्या होता है, लिम्फेटिक फाइलेरियासिस जो है इसमें पैरासाइट होते हैं। अच्छा, पैरासाइट जो है ना वो भी क्षेत्रीय वाइज होते हैं। देखिए जैसे मैंने आप लोगों को इसीलिए टाइम दिया था कि आप लोग समझें। अफ्रीका में अगर मैं इस पैरासाइट के नाम की बात करूं तो अफ्रीका में पैरासाइट जो है ये मॉस्किटो का पैरासाइट है एनोफिलिस। जी जी, क्या है? एनोफिलिस। और अगर यही हम क्षेत्रीय अमेरिका की बात करते हैं, ठीक है, किसकी बात करते हैं? अमेरिका की, तो फिर ये जो होगा क्यूलेक्स हो। याद रहेगी ये बात। तो आप इसका जो वेक्टर है ना वो एक बार क्वेश्चन में पढ़ लीजिएगा कि वो वेक्टर किस हिसाब से पूछा गया, अफ्रीका के हिसाब से पूछा गया है कि ये जो है आपसे पूछा गया अमेरिका के हिसाब से। और एलिफेंट एलिफेंटाइसिस जो होता है ये होता है वॉर्म की वजह से। कौन सा वॉर्म इसमें होता है, मैं यहां लिख देता हूं ऊपर, थोड़ी जगह भी मिल जाएगी। इसमें वॉर्म जो होता है वो निमेटोड्स होता है, निमेटोड्स, या फिर आप बोल सकते हैं राउंड वॉर्म। इतनी बात समझ में आ गई सभी को? तो मैं इसको यहां से हटा देता हूं। अब हम आते हैं अपने आंसर पर। तो हमारा सी भी आंसर नहीं है, डी भी नहीं है, ए भी नहीं है। तो जैपनीज इंसेफेलाइट्स, तो जैपनीज इन्फेस जैपनीज इंसेफेलाइट्स जो होता है, सबसे पहला पॉइंट ये वायरस की वजह से होता है। सबसे पहला पॉइंट ये किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से होता है। दूसरा पॉइंट ये हमारे ब्रेन को नुकसान पहुंचाता है, ब्रेन और नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है। तीसरा पॉइंट ये मॉस्किटो के काटने से होता है। जैसे डेंगू होता है ना मॉस्किटो के काटने से, तो ये भी मॉस्किटो के काटने से होता है, मॉस्किटो बाइट्स होती है। और ये जो वायरस होता है ना, this virus is found in pigs and birds. तो ये वायरस जो है चिड़िया और सुअर जो पिग्स एंड बर्ड्स होते हैं उनमें पाया जाता है। तो अगर किसी व्यक्ति के आसपास ये पिग्स फले, जैसे मतलब कोई पिग्स हैं या बर्ड्स जो है वो पेट हैं, पले हुए हैं, तो उन पर अगर ये मॉस्किटो बैठेगा, उनको बाइट करेगा और उसके बाद किसी ह्यूमन को बाइट करेगा तो क्या होगा, ये जो है उसमें अपना वायरस छोड़ देगा। बात समझ में आ रही है? तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, हमारा आंसर होना चाहिए, आप देख सकते हैं हमारा आंसर होगा बी। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगा सारे ऑप्शन समझाने में, लेकिन आप लोगों को समझ में जरूर आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the human eye is sensitive to wavelength in the range of. मनुष्य का नेत्र डैश तक के तरंग दैर्ध्य के प्रति संवेदनशील होता है। देखिए सीधी सी बात है, हमारी आंखें किसको देखती हैं, हमारी आंखें देखती हैं विजुअल लाइट को। किसको देखती हैं? विजुअल लाइट को। और विजुअल लाइट की अगर मैं वेवलेंथ की बात करूं तो ये कितनी होती है जल्दी से बताइए, तो ये होती है 380 नैनोमीटर से 760 नैनोमीटर के बीच में। याद आ रहा है आप लोगों को, जिसमें जो ग्रीन होता है, देखिए आप लोगों से कई बार पूछा जाता है ना कि ग्रीन कलर के क्लॉथ क्यों होते हैं हॉस्पिटल्स वगैरह में, या येलो कलर की टैक्सी क्यों होती है, क्योंकि इनकी जो वेवलेंथ होती है वो 555 नैनोमीटर के बीच में होती है। यानी हमारी जो आंख होती हैं, आपको मैं बता दूं, ये सबसे ज्यादा सुगमय जो होती हैं वो इसी नैनोमीटर के लिए होती हैं। और अगर तरंग दैर्ध्य पूछ ले तो इतना, मतलब सॉरी एंगस्ट्रॉम में अगर पूछ ले तरंग दैर्ध्य को, तो आप क्या लगाएंगे, वेवलेंथ को एंगस्ट्रॉम में 5500 लगा दीजिएगा, और ग्रीन में आप 555 या 550 लगा सकते हैं आंसर। ठीक है, ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है, इतनी क्लियर है। अब मैं आप लोगों से एक चीज पूछना चाहता हूं कि जो हमारी आई है इसमें जो इमेज बनती है वो कहां पर बनती है, जल्दी से बताइए। हमारी आईज में जो इमेज बनती है वो कहां बनती है, स्केलेरा पे, कि कॉर्निया पे, कि रेटिना पे, कि प्यूपिल पे, या फिर आइरिश पे, या फिर लेंस पे, जो भी आप सबको स-, या फिर ऑप्टिक नर्व पर, रेटिना पर। जी धनंजय बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि सर जो बनती है ये रेटिना पर बनती है, बहुत बढ़िया, रेटिना बनती है। अच्छा रेटिना पे बनती है। अब ये बताइए उल्टी बनती है कि सीधी बनती है, तो आप कहेंगे सर उल्टी बनती है, इन्वर्टेड बनती है, बहुत बढ़िया। आपसे पूछा जाएगा कि रियल बनती है कि वर्चुअल बनती है, तो आप कहेंगे रियल बनती है। छोटी बनती है कि बड़ी बनती है कि इक्वल बनती है, तो आप कहेंगे सर छोटी बनती है, ठीक है, डिमिनिश्ड बनती है। बात समझ में आ गई। आपसे क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जाता है कि आंख का कौन सा पार्ट डोनेट किया जाता है, जल्दी से बताइए। आईज का कौन सा पार्ट जो है वो डोनेट किया जाता है, ठीक है। और आईज का जो कलर होता है जैसे झील सी नीली आंखें होती हैं कुछ लोगों की, कुछ लोगों की काली आंखें होती हैं, कुछ लोगों की ब्राउन आंखें होती हैं, तो वो कलर किस लिए होता है? तो डोनेट किया जाता है कॉर्निया। रानी जी ने और धनंजय जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है कि sir cornea is the right answer. Dhananjay आपने, धनंजय जी आपने जो अभी आंसर दिया था कल के होमवर्क का, मैंने उसको देखा और मैंने उसे करेक्ट भी किया है। आप उसे प्लीज कमेंट को पढ़ लीजिएगा। बाकी के बच्चों का भी मैंने कमेंट पढ़ा है और लाइक किया है, ठीक है। तो आप लोग जो भी होमवर्क का आंसर देते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में, मैं उन्हें पर्सनली देखता हूं और अगर कोई भी गलती होगी तो मैं उसको वहीं पे करेक्ट कर दूंगा। उसके लिए प्लीज बुरा मत मानिएगा, कहीं आप सोचो कि सर हमें करेक्ट कर रहे हैं। गलती घर में हो जाए चलेगी, घर से बाहर नहीं होनी चाहिए। यानी आपस में हम सब में गलतियां हो रही हैं, बहुत अच्छी बात है, हम लोग करेक्ट करने के लिए बैठे हुए, लेकिन एग्जाम में नहीं होनी चाहिए, है ना। तो अगर मैं कलर की बात करूं तो कलर जो होता है वो आयरिश की वजह से होता है, है ना, आयरिश हो गया हमारा। तो इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ रही हैं। देखिए एक्चुअली क्या है, 360 डिवाइडेड बाय 90 माइनस 1, अगर हम इसे यहाँ पे करेंगे तो 4 माइनस 1 जो होगा वो 3 होगा आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं न्यूमोकोनियोसिस। न्यूमोकोनियोसिस बहुत ही कठिन कठिन नाम होते हैं। Affects worker who work mainly in, फुसफुस धूलियमता से वे श्रमिक रोगग्रस्त होते हैं जो मुख्यतः कहां काम करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही बोला रानी जी आपने। फोकल लेंथ जो होती है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है? हाँ बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल सही, वेरी गुड। तो मान लीजिए कोई चमड़े की जगह पे काम कर रहा है, उसको ज्यादातर बीमारी होगी, या फिर कोयले की खान में काम कर रहा है, या फिर जहां पर शराब वगैरह बनती है, डिस्टिलरी वगैरह होती है, है ना, या फिर ग्लास इंडस्ट्रीज में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? जी धनंजय ने बिल्कुल सही आंसर दिया है और सबसे पहले आंसर दिया है कि सर जो कोयले की खान होती है वहां पर जो काम करते हैं उनको न्यूमोकोनियोसिस की बीमारी के ज्यादा से ज्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि डस्ट पार्टिकल जो होते हैं वो चेस्ट में एल्वोलाई में जमते हैं। आइए अब मैं आप लोगों को एक एनिमेशन दिखाता हूं। देखिए यहां पर जो है किस तरीके से जो है कोयले को निकाला जा रहा है, ठीक है, कोयले का खनन हो रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the saccharide present in milk, दूध में विद्वान सैकेराइड क्या होता है, यानी दूध के अंदर किस तरीके की शुगर पाई जाती है, सुक्रोज, लैक्टोज, माल्टोज या फिर सेलोबायोस। सेलोबायोस, देखो सेलोबायोस इज नथिंग, सेलोबायोस एक तरीके से सेलुलोज ही है, एक्चुअली सेलुलोज जो है वो मोनोसेक्राइड है, और जब सेलुलोज के दो मॉलिक्यूल्स जुड़ेंगे तो वो क्या बनाएंगे, सेलोबायोज बनाएंगे, ये डाइसेक्राइड हो जाएगी, एक ही बात है। तो दूध में जो पाया जाता है ना तो सुक्रोज पाया जाता है, ना ही माल्टोज पाया जाता है, दूध में पाया जाता है लैक्टोज। जी, तो जो भी बच्चे यहाँ पर बी आंसर लगा रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और सेलोबायोज जो है एक तरीके से सेलुलोज ही है, सेलुलोज मोनोसेक्राइड होता है और उसी का डाइसेक्राइड फॉर्म जो होता है वो सेलोबायोज होता है। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर स्टार्च इज। स्टार्च क्या होता है? बहुत सारे मोनोसेक्राइड्स की एक लंबी चेन बनाते हैं तो वो बनता है पॉलीसेक्राइड, और यही होता है स्टार्च। तो यहाँ पर है मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड और मोनोसेक्राइड की एक लंबी चेन होती है पॉलीसेक्राइड। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा सी। बिल्कुल धनंजय सही कह रहे हैं, हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which part of animal cell is called power house. जंतु कोशिका का कौन सा भाग बिजली घर कहलाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए अगर मैं सेल वॉल की बात करूं तो सेल वॉल तो भाई एनिमल सेल्स में पाया ही नहीं जाता है, ये तो सिर्फ प्लांट सेल में होता है। ये किस में पाया जाता है? प्लांट सेल में पाया जाता है, या फिर आप बैक्टीरिया के सेल में भी कह सकते हैं, या फिर फंगस के सेल में भी कह सकते हैं। तो प्लांट सेल में जो ये सेल वॉल बनी होती है वो किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। ठीक है, लेकिन एनिमल सेल्स जो होते हैं उनमें प्लांट सेल के मुकाबले सेल वॉल नहीं पाई जाती है, उनमें सिर्फ सेल मेम्ब्रेन ही पाई जाती है। जो न्यूक्लियस होता है क्योंकि इसके अंदर डीएनए पाया जाता है इसीलिए इसको कंट्रोल सेंटर भी कहते हैं। ठीक है, एंटायर सेल कर तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है इसको पावर हाउस बोला जाता है। अच्छा ये बताइए, ये बात किसने बोली थी? ये पावर हाउस नाम इसको किसने दिया था, जल्दी से बताइए। जी बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल धनंजय जी ने बिल्कुल सही बोला। मैं और बच्चों से भी सुनना चाहता था। ये जो साइंटिस्ट थे ये फिलिप थे। ठीक है, ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि धनंजय और रानी जो हैं खुद कुछ फैक्ट मैं भी बता रहा हूँ और कुछ फैक्ट्स ये भी हम मुझसे डिस्कस कर रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है जब बच्चे डिस्कस करते हैं तो ये ऐसा लगता है कि सामने जो है बच्चा सामने ही बैठा हुआ है, ये लगता ही नहीं है कि हम कैमरे या स्क्रीन के आगे पढ़ा रहे हैं, हमारे सामने कोई नहीं है। तो इस तरीके से जब टू वे कम्युनिकेशन होता है, भले ही यहाँ पर टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है, बड़ा अच्छा लगता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर आंसर लगा देंगे माइटोकॉन्ड्रिया जी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर, in which organ of human body is the lymphocyte cells formed. मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? एक्चुअली यहां पर आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं जी, दादा ठाकुर महाकाल नाम बहुत प्यारा है आपका जी।
ये जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये होते क्या हैं? Lymphocytes, monocytes, neutrophil, basophil, eosinophils, ये एक्चुअली ये डब्ल्यूबीसी के कण होते हैं। और डब्ल्यूबीसी कहाँ कहाँ बनती है? स्प्लीन में बनती है, बहुत ही कम मात्रा में बोन मैरो में भी बनती है, लीवर में भी बनती है, बहुत ही कम मात्रा में। तो यहाँ पर हम बोलेंगे बेसिकली बनेगी किसमें सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा लीवर को कैंसिल कर दीजिए, बहुत ही कम मात्रा में बनती है। आप यहाँ पर आंसर डी लगाएंगे, स्प्लीन। ठीक है, देखो कहने को तो ए भी आप लोगों का आंसर है क्योंकि डब्ल्यूबीसी का निर्माण लीवर में भी होता है, लेकिन मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि जब कोई एक ऐसा केस फंस जाए, केस क्या, जब आपको दो ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन चुनना हो तो आप देखना कि सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट कौन है। तो अगर मैं बात करूं तो नंबर वन पे स्प्लीन है, फिर बोन मैरो है, फिर लीवर है, तो सबसे ज्यादा जो है स्प्लीन में है। तो हम क्या लगा के आएंगे, स्प्लीन तिल्ली। हालांकि ये जो स्प्लीन है पता है आप लोगों को, ये आरबीसी का ग्रेवयार्ड भी है, आरबीसी का कब्रिस्तान भी है, ग्रेवयार्ड भी है, क्योंकि आरबीसी यहां पर क्या होती है, मरती है। अच्छा, आरबीसी की अगर मैं बात करूं तो आरबीसी का फॉर्मेशन कहां होता है, जल्दी से बताइए। आरबीसी का फॉर्मेशन कहां पर होता है? तो आरबीसी के फॉर्मेशन जल्दी से बताइए, तो आरबीसी का फॉर्मेशन होता है बोन मैरो में। कहां होता है? Bone marrow. और ये बोन मैरो भी किसका, सभी हड्डियों का नहीं, लॉन्ग बोन का, जो बड़ी बड़ी हड्डियां होती है ना, वहां बड़ी बड़ी हड्डी, जैसे हमारे कूल्हे की हड्डी हो गई, ठीक है, हमारे यहाँ कंधे की हड्डी हो गई, हमारी थाई की बोन हो गई, या हमारे ये शोल्डर की बोन हो गई, तो इन बोन के किनारे वाले हिस्से में, जैसे कोई बोन है ना तो उसके मिडिल में नहीं, मिडिल में तो येलो बोन मैरो होता है, किनारे वाले हिस्से में पाई जाती है ये, जो स्पंजी होता है, ठीक है, तो वहां पर आरबीसी का फॉर्मेशन होता है। इतनी बात सभी को क्लियर हो रही है? हाँ बिल्कुल सही कहा धनंजय जी। तो ठीक है, हम आंसर यहां पर लगा देते हैं स्प्लीन। अच्छा एक बात बताइए, अगर कोई बच्चा माता के गर्भ में है, यानी जो बच्चा है वो कौन सी स्टेज में है, बच्चा जो है एम्ब्रियो स्टेज में है, एम्ब्रियोनिक। तो अब बताइए, अब मुझे बताइए कि अब आरबीसी का फॉर्मेशन कहां पर होगा? तब भी बोन मैरो में होगा या कहीं और होगा? एम्ब्रियोनिक स्टेज में आरबीसी का फॉर्मेशन कहां होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। सबसे पहले धनंजय जी ने आंसर दिया कि सर अब जो आरबीसी का फॉर्मेशन होगा वो लीवर में होगा। वेरी गुड, कहां पर होगा? लीवर में होगा। तो ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है क्योंकि एग्जामिनर कई बार हमसे पूछता है एग्जाम में, ठीक है, तो प्लीज इसको याद रखिएगा। और आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, lysosomes are called suicide bag because, lysosome को आत्महत्या की थैली कहा जाता है क्योंकि, यहां पर मैं आप लोगों से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछने वाला हूं। It cause the cell to break its cell membrane causing death. सही बात है, अगर कोई सेल जो है रिपेयर नहीं हो सकता है तो ये क्या होता है, उसका भक्षण कर देता है, उसे खत्म कर देता है। It kill the surrounding cells by releasing enzyme.
हाँ ठीक है, अपने अंदर से ये एंजाइम्स निकालता है, वो एंजाइम्स मैं आप लोगों को बताऊंगा या फिर आप ही मुझे बता दीजिएगा, तो ये बात भी सही है। The enzymes are capable of digesting cell, ये बात भी सही है। तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या होना चाहिए, हमारा आंसर यहां पर डी होना चाहिए, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स ही क्या हैं, सही हैं। चलिए अब यहां पर मैं आपको लाइसोसोम पे कुछ क्वेश्चंस बताने वाला हूं। पहला क्वेश्चन, इसको सुसाइड बैग कहा जाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, इसमें जो एंजाइम होते हैं, एंजाइम्स आर एसिडिक, इसमें जो एंजाइम पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं, एसिडिक होते हैं, जो कि फूड को क्या करते हैं, एसिडिक बनाते हैं। और ये डाइजेस्टिव एंजाइम भी होते हैं। एंजाइम जो होते हैं, एंजाइम्स ये डाइजेस्ट करते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा क्या क्या चीज डाइजेस्ट करते हैं, तो आप बोलेंगे कार्बोहाइड्रेट को, ठीक है, फैट को, कोलेस्ट्रॉल को, लिपिड को, और जो पैथोजन होते हैं, जो बाहरी आक्रमणकारी होते हैं जैसे बैक्टीरिया, इनको भी मार देते हैं सेल के अंदर। हाँ, ये बात रानी सिंह ने बिल्कुल सही बोली है कि सर ये जो एंजाइम्स होते हैं, ये एंजाइम होते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं। ये बात आपने बिल्कुल सही बोली है, ठीक है। चलिए आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, इसकी खोज किसने की थी, तो डिस्कवर किसने किया था, डिस्कवर्ड बाय, जल्दी से बताइए हु डिस्कवर्ड, जल्दी से बताइए who discovered, discovered by D Dubey, ठीक है। तो हमने काफी सारे क्वेश्चन जो है लाइसोसोम पे डिस्कस कर लिए जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब आप मुझे उन एंजाइम्स के नाम और बता दीजिए, जो एंजाइम्स जो होते हैं, ठीक है, ज्यादा ज्यादा नहीं है वैसे, है तो बहुत ज्यादा, लेकिन आपको चार पांच ही याद करने हैं। तो जो भी एंजाइम का नाम आप लोगों को याद आ रहा हो जो लाइसोसोम में पाया जाता है, किसी भी एक का नाम बता दीजिए, एक एक करके। देखिए तेरह चौदह बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक एक करके बताओगे तो लगभग पांच सात तो हमें मिल ही जाने हैं। बताइए, मैं शुरुआत करता हूं, चलो सबसे पहले मैं ही शुरुआत करता हूं। बच्चे कहेंगे कि सर आप ही शुरुआत करिए। तो एक एंजाइम का नाम होता है इसमें प्रोटीएज, ठीक है, प्रोटीएज। धनंजय जी ने भी यही बताया। रानी बोल रहे हैं लाइपेज, हम्म ठीक कह रहे हो रानी जी, लाइपेज, ठीक है। और लिखते हैं हम लोग, और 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 कुछ याद आ रहा है कोई लिखेगा? प्रोटीएज, लाइपेज, और भी कुछ याद आ रहा हो तो जल्दी से बताइए। ये याद आ रहा है आप लोगों को? फॉस्फेटेज याद आया? और कुछ याद आ रहा हो जल्दी से बता दीजिए। फॉस्फेटेज, सल्फेटेज।
और कोई याद आ रहा हो? चार तो हो गए, पांचवा सल्फेटेज हो गया, फॉस्फोलिपिड्स, फॉस्फो सॉरी फॉस्फोलिपेज नहीं, फॉस्फोलाइपेज होगा, आप कीजिएगा फॉस्फोलाइपेज। और पांच हो गए, ज्यादा से ज्यादा छह या सात होते हैं, एक और कोई, हाँ न्यूक्लियस रह गया हमारा, सॉरी न्यूक्लियस हमारा रह गया, न्यूक्लियस, वही मैं कह रहा था ना मेरे दिमाग से कुछ उतर रहा है। तो ये छह होते हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं। तो बेसिकली चार इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं, प्रोटीएस, लाइपेस और फॉस्फेटेस और ये लास्ट वाला न्यूक्लियस। ये चार तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जिन पे क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं। क्लियर है? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the correct order of phases in prophase one. पूर्वावस्था वन में चरणों का सही क्रम कौन सा होगा? तो पहला ऑप्शन है यहां पर आप देख सकते हैं लेप्टोटीन, लेप्टोटीनी, फिर है यहाँ पे डाइकाइनेसिस, डाइकाइनेसिस, ठीक है, और यहाँ पे डिप्लोटीन या फिर जाइगोटीन। तो यहाँ पर सबसे अगर मैं बात करता हूं तो एंड में होना चाहिए ये, यहाँ पे ये सही है, एंड में है, ओके, और शुरुआत में होना चाहिए लेप्टोटीनिन, तो ये तो गलत हो गया, ये करेक्ट है। सी भी देखते हैं, ये स्टार्टिंग में गलत है, ये भी स्टार्टिंग में दे दिया जबकि एंड में होना चाहिए। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। And next question, next question है the largest gland in human body is, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? बताइए क्या आंसर होगा यहां पर। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि आप लोगों को देख के बतानी है, लीवर, थाइमस, थायराइड, पैनक्रियाज या फिर बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो बेसिकली सभी बच्चों के आंसर यहां पर सही आ रहे हैं कि सर लीवर जो होती है वो सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, यस। अच्छा, अब लीवर पे कुछ क्वेश्चंस यहां पर बनते हैं। सबसे पहले बात, लीवर का वेट पूछा जाता है, तो लीवर का वेट बता दीजिए। दूसरा आप लोगों से यह भी पूछा जाता है कि यूरिया का बनता कहां पे, यूरिया का फॉर्मेशन अमोनिया से कहां पर होता है, यह भी आपसे पूछा जाता है, ठीक है। और बताइए तीसरा, बाइल जूस कहां से निकलता है, यह भी आप लोगों को बताना है, लीवर से निकलता है, ठीक है। उसी तरीके से यहां से एक प्रोटीन निकलता है हेपेरिन, ठीक है, जो कि ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है। इसी तरीके से यहां से और प्लाज्मा प्रोटीन निकलते हैं, जैसे अगर हम बात करते हैं यहां पर, जी हाँ, सेकंड लार्जेस्ट ग्लैंड, बिल्कुल रानी जी सही कह रहे हैं, वो पेनक्रियाज होगी। तो यहां से मैं बता दूं आप लोगों को, एक प्लाज्मा प्रोटीन निकलता है फाइब्रिनोजन।
और एक निकलता है यहां से प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, ये निकलते हैं यहां से लीवर। और लीवर का वेट कितना बताया, 1.5 केजी, ठीक है। यूरिया का फॉर्मेशन लीवर में होता है, और ये बात तो मैं आप लोगों को बता ही चुका हूं, जब बच्चा एम्ब्रियो स्टेज में होता है तो फिर उस केस में जो होता है आरबीसी का फॉर्मेशन जो होता है वो लीवर में होता है। बाइल जूस जो होता है इस लीवर से निकलता है, लेकिन ग्लैड ब्लैडर में ये सॉल्व जो होता है स्टोर होता है। तो ये एसिडिक फूड को बाइल जूस क्या करता है, एसिडिक फूड को एल्कालाइन बनाता है, ठीक है, ये काम होता है। हेपेरिन का काम क्या होता है, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती है उनके अंदर ब्लड को जमने नहीं देता है, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है, एक्स्ट्रा ग्लूकोज इसको कन्वर्ट किया जाता है ग्लाइकोजन में। आपको पता होगा जब हम खाना खाते हैं तो जो फूड हमें चाहिए होता है, है ना, वो ग्लूकोज के रूप में हमें एनर्जी देता है। अगर हमारा ग्लूकोज अभी यूज नहीं हो रहा है तो वो ग्लाइकोजन के रूप में हमारे लीवर में और हमारी मसल्स में क्या होता है, स्टोर हो जाता है। और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या नाम देते हैं, इसी प्रोसेस को हम ग्लाइकोजेनेसिस नाम देते हैं, ठीक है। अब जब हमारे बॉडी को एनर्जी दोबारा से चाहिए होती है तो यही ग्लाइकोजन दोबारा टूटकर हमें ग्लूकोज देता है, ठीक है। तो ये जो ग्लाइकोजन होता है ना, ये लीवर जो है इसको स्टोर करने में मदद करता है। किसकी हेल्प से, इंसुलिन हार्मोन की वजह से। इंसुलिन हार्मोन इनको हेल्प करता है ग्लाइकोजेनेसिस प्रोसेस होने के लिए। तो हमने काफी सारे फैक्ट यहां पर पढ़ लिए हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर यहां पर होगा B, very good. And next question, how many bones are there in human skull? मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो यहां पर दिया गया 28, 32, 30 या फिर 34। बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। यहां पर आप लोगों को एक एनिमेशन भी दिया गया है, आप ये एनिमेशन देख सकते हैं। देखिए आपको मैं बताता हूं, जितने हिस्से में ये हमारा माथा होता है, ठीक है, और आप देख सकते हैं यहां पर पीछे इधर, तो ये जो होता है ये होती है क्रेनियल बोन। ये क्या होती है, क्रेनियल बोन होती है। और ये कितनी होती है, ये होती है 8। फिर ये जो सामने आप लोगों को दिख रहा है ये हिस्सा, ये होता है फेस, इनको हम बोलते हैं फेशियल बोन, फेशियल बोन। तो फेशियल बोन कितनी होती है, ये होती है 14। तो 8 और 14 मिला के कितने होंगे, 22। फिर जो हमारे ईयर होते हैं इसमें भी बोन होती है, 3 एक कान में, 3 दूसरे कान में, तो ये कितनी होती है, 6, ठीक है। हालांकि एक बोन और होती है इसमें जो गले में होती है, हायोड बोन, हायोड बोन, लेकिन उसकी बात ये कर नहीं रहा है क्योंकि टोटल 29 होती है, लेकिन ऑप्शन देखें तो ये गले में जो हायोड बोन मिलती है उसको कंसीडर नहीं कर रहा है। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, हमारा आंसर होना चाहिए 28।
सभी को क्लियर हो गया कितना, 28। उसी तरीके से अगर हम बात करें कि जो रिब्स होती हैं इसमें कितनी बोन होती हैं, तो रिब्स में होती हैं 12 पेयर, यानी 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर, ठीक है, रिब्स में हो गई। और जो वर्टेब्रा कॉलम होता है उसमें कितनी होती हैं, 33 होती है, लेकिन बाद में फ्यूज होकर ये कम हो जाती हैं, ठीक है, सॉरी। तो कुल मिला के मैं यहां पर आप लोगों को बता दूं कि जो हमारी बोन्स होती हैं वो 126 हमारी बोन हो गई और 206 होती है, 80 ये होती हैं, ठीक है, क्लियर है आप लोगों को। 80 हमारी ये होती है, जिसमें 80 में 29 ये हो गई, ठीक है, 24 हमारी रिब्स में हो गई, जिसमें एक स्टर्नम और होती है जिसमें वो जुड़ी होती है, 25 हो गई, ठीक है। तो कितनी बची अब हमारी, आप जोड़ सकते हैं, यहाँ पे बचती हमारी 26, जो कि हमारे वर्टेब्रा कॉलम में होती है। तो 29, 25 और 26 जोड़कर कितनी हो जाती है, 81। 126 बोन में जो है एक बोन हमारी इधर होती है, एक बोन हमारी होती है दो, एक स्कल्प स्कैपुला इधर होती है, एक स्कैपुला इधर होती है, तो चार ये हो गई, और दो हमारे जो होती हैं पेल्विक गर्डल में होती हैं, तो छह ये हो गई, 4 ऊपर दो नीचे पेल्विक गर्डल में 6। और इस 120 में 30 एक हैंड में, 30 दूसरे हैंड में, ऐसी 30 एक लेग में, 30 दूसरे लेग में, तो ये कितनी हो जाती हैं, ये हो जाती है 126 बोन, ठीक है। समझ में आ गई बात आप लोगों को, हमारी बोन्स कहां पर कितनी कितनी होती हैं। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the minimum distance of clear vision for a normal eye. सामान्य आंखों के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पर। हाँ, ये बिल्कुल सही बोल रहे हैं रानी जी, सबसे लंबी बोन जो होती है वो फीमर होती है, यानी थाई, जांघ की हड्डी, और जो सबसे छोटी बोन होती है वो हमारे कान में पाई जाती है, स्टिपिस। बिल्कुल सही बोला। तो मिनिमम डिस्टेंस की बात करें, जैसे मेरे पास ये किताब है तो मैं इसको अपने कितने आंखों के पास ले आऊं कम से कम, ताकि मेरे को जो अक्षर हैं वो जो लेटर्स हैं वो ब्लर ना दिखें। तो 25 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, दूर चाहे आप कितना भी कर लीजिए, दूर का तो हमें चंद्रमा भी दिखता है, यानी इंफिनिटी कह सकते हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हाँ, कार्तिक जी और धनंजय और ए एफ डिटर्मिनेशन, आपके आंसर बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल करेक्ट हैं। आइए आगे चलते हैं हम लोग और एक एनिमेशन देखते हैं यहाँ पर। देखिए ये बच्चा बुक रीड कर रहा है, आप एनिमेशन देखिए। अब इसको यहां पर तो दिख रहा होगा, लेकिन अब ये जब अपनी आंख के पास इसको ले आएगा, अब इसने मिनिमम डिस्टेंस जो है वो कम कर दी है, तो अब इसको दिखना जो है थोड़ा सा कम हो जाएगा, मतलब ब्लर हो जाएंगे लेटर्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following part of eye get affected by cataract. मोतियाबिंद के द्वारा मानव नेत्र का निम्नलिखित में से कौन सा भाग प्रभावित होता है? मोतियाबिंद आप लोग जानते ही हो कि एक लेयर बन जाती है लेंस के ऊपर, उसी की बात कर रहा है। तो आयरिश नो, रेटिना, कॉर्निया नहीं, यहाँ पर होगा नन ऑफ दीज। यानी यहाँ पर जो आप लोगों का आंसर बनेगा, मैं आप लोगों को बता दूं कि lens of your eye become cloudy, ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मोतियाबिंद बोल देते हैं, ठीक है जी। नहीं रानी जी, कॉर्निया पे नहीं होता। कॉर्निया जो होती है एक ट्रांसपेरेंट लेयर होती है जो स्केलरा पे पाई जाती है। लेंस के ऊपर झिल्ली बनती है, किसके ऊपर बनती है, लेंस के ऊपर। और अक्सर इस क्वेश्चन को बच्चे ऐसे ही एग्जाम में गलत कर देते हैं। कहने को ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी ये क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, हमारा आंसर यहाँ पर डी होना चाहिए। आइए एक एनिमेशन हम लोग यहाँ पर देखते हैं। देखिए किस तरीके से ये ब्लर दिखेगा। अगर किसी को कैटरेक्ट की बीमारी है तो उसको ये फूल कैसा दिख रहा होगा, इस तरीके से कुछ ये फ्लावर उसको दिख रहा होगा। रत्नेश जी हेलो, कैसे हैं आप Ratnesh ji? And next question is, which of the following hormone stimulate the pancreas to produce digestive juices? निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अग्नाशय को पाचक रस बनाने के लिए उत्तेजित करता है? देखिए अगर रेनिन की बात करूं तो ये पेनक्रियास से तो निकलता ही नहीं है, ये इसको आप कैंसिल कर दीजिए। ट्रिप्सिन जो है पेनक्रियास से निकलता है और ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, प्रोटीन को पचाता है। हालांकि यहां पर जो दिया गया है आपको पेप्सिन, ये ह्यूमन स्टमक में पाया जाता है, ये भी क्या करता है, प्रोटीन को पचाता है। लेकिन यहां पर पेनक्रियाटिक जूस की बात हो रही है तो पेनक्रियाटिक जूस जो है वो ट्रिप्सिन से ही निकलता है। तो आपका आंसर ट्रिप्सिन नहीं होगा, आप लोगों का आंसर होगा सेक्रेटिन। तो सेक्रेटिन जो होता है ये उत्तेजित करता है कि पेनक्रियाटिक जूस बने। बात समझ में आई है? ट्रिप्सिन पेनक्रियाटिक जूस के अंदर ही पाया जाता है। अच्छा, आप लोगों को पता है पेनक्रियाटिक जूस क्या होता है? पेनक्रियाटिक जूस जो होता है ये होता है एल्कलाइन, यानी इसकी पीएच वैल्यू जो होगी वो 7.6 से 8 के बीच में होती है। आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जो पेनक्रियाटिक जूस होता है जिसमें एंजाइम्स पाए जाते हैं, ट्रिप्सिन पाया जाता है, अमाइलेज पाया जाता है। अमाइलेज तो कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करता है, ट्रिप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। तो यहाँ पे सिक्रेटिन जो होता है वो इसी जूस को और निकले तो उत्तेजित करता है। अब आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो पेनक्रियाटिक जूस होता है ये एल्कलाइन होता है, आखिर किस वजह से होता है? तो इसके अंदर पाए जाते हैं बाइकार्बोनेट्स।
बाइकार्बोनेट्स। बात समझ में आ रही है? तो हम यहां पर आंसर क्या लगाएंगे, हम अपना आंसर सी लगाएंगे। I hope सभी को समझ में आया होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the human body most of the digestive process take place. मानव शरीर में पाचन का अधिकांश प्रक्रिया किस अंग में संपन्न होती है? मोस्टली डाइजेशन कहां पर होता है, बस आप लोगों से यही पूछा गया है। तो पेनक्रियाज में, लार्ज इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में कि स्टमक में? जी देखिए, पेनक्रियाज जो है ये डाइजेशन का कोई काम तो नहीं करती है, लेकिन यहां से जो एंजाइम निकलता है वो डाइजेशन में मदद करता है। लार्ज इंटेस्टाइन में किसी भी तरीके का डाइजेशन नहीं होता, जितना भी फूड के अंदर वाटर होता है और जो सॉल्ट होता है वो एब्जॉर्ब होता है। स्टमक के अंदर अगर मैं बात करूं तो कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन नहीं होता है, यह आप लोगों को याद रखना है, इसको काट दीजिएगा। ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि ह्यूमन स्टमक के अंदर प्रोटीन का डाइजेशन होगा, फैट का इमल्सिफिकेशन होगा, प्रोटीन टूट के पेप्टॉन में बदल जाएगा, लेकिन कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन किसी भी तरीके से नहीं होगा, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का जो डाइजेशन होता है या तो वो मुख में बकल कैविटी में होता है, बहुत ही कम मात्रा में पार्शली, और जितना भी डाइजेशन होना होता है या तो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। और स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, ड्यूडिनम, इलियम, सॉरी जेज, ड्यूडिनम, जेजुनम और इलियम, जिसमें सबसे बड़ा जो होता है वो इलियम होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है जितना भी डाइजेशन होना होता है फाइनल स्मॉल इंटेस्टाइन में ही खत्म हो जाता है, आगे नहीं होगा। स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ आप लोगों से पूछी जा सकती है, अगर फिट में पूछेगा तो 22 फिट लगा के आना, मीटर में पूछेगा तो लगभग साढ़े छह मीटर से साढ़े सात मीटर के बीच में लगा देना, या फिर छह मीटर से साढ़े सात मीटर के बीच में लगा देना। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा स्मॉल इंटेस्टाइन। क्लियर है? आइए अब हम लोग एक एनिमेशन देखेंगे। ये बच्चा खाना खाएगा, देखिए इसने अपने मुख में जो है खाने को रखा है और ये फूड देखिए किस तरीके से माउथ से होता हुआ इसोफेगस में जाता हुआ, ठीक है, स्टमक में जाएगा और स्टमक में पाया जाएगा, जी धनंजय बिल्कुल सही कह रहे हैं, स्टमक में पाया जाएगा आपका क्या, एच सी एल एंजाइम्स, जो कि यहां पर फूड को तोड़ने का काम करेंगे। फिर यही फूड जो है टूटने के बाद स्टमक से निकलेगा और स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में लाखों की संख्या में होती हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन विलाई। तो ये विलाई क्या करती हैं, इन्हीं में लिम्फ नोड भी पाए जाते हैं, कैपिलरीज भी पाई जाती हैं। तो ये यहाँ पर फूड का एसिमिलेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है और फूड जो है हमारे ब्लड में घुलकर हमारी पूरी बॉडी में मौजूद एक एक सेल तक जाता है। देन हमारा जो खाना होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में एंटर करता है, जी बिल्कुल सही कह रहे हो रानी जी, हर्बीवोरियस जो शाकाहारी जीव होते हैं उनमें इंटेस्टाइन थोड़ी सी लंबी होती है क्योंकि उन्हें डाइजेशन ज्यादा करना पड़ता है। ठीक है, तो जब ये लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है फूड तो ये क्या करता है, यहाँ से वाटर और सॉल्ट जो होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं। अब बचा हुआ खाना जो है एनस के द्वारा बॉडी से बाहर हो जाता है। पूरा एनिमेशन आप लोगों के लिए लगाया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिए। क्वेश्चन है, which one of the following animal front teeth keep on growing throughout its life, it has to keep growing on things to keep its teeth from becoming too long. Hindi में क्या दिया गया देख लीजिए क्वेश्चन को। हिंदी में दिया गया, निम्नलिखित में से किस जंतु के आगे के दांत जीवन भर बढ़ते रहते हैं, इसे अपने दांतों को बहुत लंबा होने से बचाने के लिए चीजों को कुतरते रहना पड़ता है। टर्माइट नहीं, लिजर्ड नहीं, रेट नहीं। तो यहां पर आप लोगों का आंसर क्या होगा, गिलहरी होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, गिलहरी। गिलहरी क्या होती है, हर वक्त कुतरती रहती है। ठीक है जी, तो यहां पर कार्तिक छाया आपका आंसर बिल्कुल सही है। तो यहां पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a grasshopper is eaten by a frog, यानी एक जो टिड्डा है उसको मेढक ने खा लिया है, then energy transfer will be form. यदि मेढक टिड्डे को खा जाए तो ऊर्जा का स्थानांतरण डैश होगा। प्रोड्यूसर टू डिकम्पोजर नहीं, प्रोड्यूसर टू प्राइमरी कंज्यूमर, ये गलत है। ये जो टिड्डे होते हैं ना, अगर ये फसल को खाते हैं, ये जो ग्रास हॉपर होते हैं, अगर ये फसल को खाते हैं तो फिर जो होता है प्रोड्यूसर टू प्राइमरी कंज्यूमर होना चाहिए था। लेकिन अब इस टिड्डे ने, ग्रास हॉपर ने फसल को खाया और इसको खाया फ्रॉग ने, तो ये सेकेंडरी कंज्यूमर हो जाएगा फ्रॉग। ठीक है, और यहाँ क्या किया है, सेकेंडरी कंज्यूमर टू प्राइमरी नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर होना चाहिए सी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। Primary consumer to secondary consumer. Energy transfer पूछा तो एनर्जी प्राइमरी कंज्यूमर यानी जो ग्रास हॉपर है, टिड्डा है, उससे फ्रॉग यानी मेढक की तरफ गई है। ठीक है, and another question, chilgoza is found from, चिलगोजा कहां से प्राप्त होता है? तो यहां पर बोला है टेक्सस बेकेटा या फिर सीड्रस, देवदारा, साइकस या फिर पाइनस जिराडारियाना, जीराडरियाना। बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा? तो हमारा आंसर होगा पाइनस, डी। बिल्कुल सही बोला धनंजय जी आपने जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर, chilgoza is found from which one of the following variety of seeds. पहले वाले क्वेश्चन में आपसे चिलगोजा के पेड़ का नाम पूछा था, अब आपसे इस क्वेश्चन में जो है उसके बीज का नाम पूछा है। तो पाइन का हो गया, पाम का हो गया, साइकस का हो गया कि देवदार का हो गया। तो अभी हम लोगों ने ये आंसर दिया है, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पाइन हो जाएगा। ठीक है, वेरी सिंपल, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पाइन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the age of a tree determine in year by. वृक्षों की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है, वेट के द्वारा, हाइट के द्वारा, या the number of annual rings of plant के द्वारा, या फिर लेंथ ऑफ रूट्स। तो देखिए जो तना होता है, जो वुडी तना होता है, डेंड्रोलॉजी के तहत इसका अध्ययन किया जाता है, उसमें जो रिंग्स होते हैं वहां से इनकी एज का पता लगाया जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर जो होना चाहिए, धनंजय बिल्कुल सही कह रहे हैं, इसका आंसर होना चाहिए सी। सी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, saffron is a dry mixture of. केसर सूखा मिश्रण होता है लीव और स्टेम का, क्लोव पंखुड़ियां जो होती हैं रूट्स का, या फिर फ्लावर का फ्लावर होता है, और सीड फॉर्मिंग पार्ट्स का होता है जो कि फ्लावर ही होता, फ्लावर ही होता है, सीड एंड बर्ड्स। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारा करेक्ट आंसर यहां पर हो जाएगा सी। ठीक है, चलिए अब आप लोग यहां पर होमवर्क क्वेश्चन ले लीजिए। आज क्वेश्चन 24 ही है, होमवर्क क्वेश्चन। तो होमवर्क क्वेश्चन अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो आपको सिर्फ इतना बताना है यहां पर कि बॉडी में प्रोटीन की कमी से जो डिजीज होती है, प्रोटीन की कमी से, उसको आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है जब ये क्लास खत्म हो जाए। सर कश्मीर में जाफरान कहते हैं, हो सकता है, मुझे आइडिया नहीं है रानी जी इसका नाम कश्मीर में क्या होता है जी। तो फिलहाल हमारा आंसर क्या होगा? फिलहाल हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी। और होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों को मिल गया है, ह्यूमन में अगर प्रोटीन की डेफिशिएंसी होती है तो कौन सी बीमारी होती है, जिसका आंसर आप लोगों को वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज की क्लास यहीं पे फिनिश होती है। अब मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। मैं आप लोगों को अपनी शेड्यूल बता देता हूं। महातैयारी बैच हम लोग पढ़ा रहे हैं, ठीक है। इसमें इंग्लिश जो है doctor Amit Sisodia sir morning में 8 ए एम पर कराते हैं और 2 पी एम पे कराते हैं। 9 ए एम पर इकोनॉमिक्स आफरीन मैम कराते हैं और जीएस में पॉलिटी श्वेता मैम कराते हैं। जनरल Science जो है 5 पी एम पे मंडे टू फ्राइडे मैं करा रहा हूं और 7 पी एम पे आप लोगों की चल रही है क्लास किस चीज की, 1000 रेगुलर और सैटरडे संडे महामैराथन में 200 क्वेश्चन यानी 1200 क्वेश्चंस की आप लोगों की सीरीज चल रही है। आप लोगों की मैथ साकेत सर कराते हैं और 4 पी एम पे आप लोगों को जीएस जो है कासिफ अंसारी सर कराते हैं और 8 पी एम पर करंट अफेयर्स भी जो है आप लोगों को कासिफ अंसारी सर कराते हैं। तो जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़े थे प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। जिन्होंने वीडियो को लाइक कर दिया उन सभी को तहे दिल से धन्यवाद। और जो बच्चे हमारे चैनल पे नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितने भी स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारी Embibe के एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है, मैं उन सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग Embibe के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, क्योंकि Embibe के एप्लीकेशन पे आप लोगों को बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। आप लोग यहाँ पर अपने कॉन्सेप्ट वाइज यानी चैप्टर वाइज भी तैयारी कर सकते हैं। हमारी ऐप पे आएंगे तो हम वहां पर चैप्टर वाइज भी आप लोगों की क्लासेस ले रहे हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों को छोटा सा छोटा कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो उसकी भी वीडियो अवेलेबल है, और बड़े से बड़े चैप्टर को अगर आप लोगों को पढ़ना है तो उस बड़े से बड़े चैप्टर की भी वीडियो अवेलेबल है। यानी जो आप पढ़ना चाहते हैं आपकी सुविधा के अनुसार वो अवेलेबल है हमारी एप्लीकेशन पे। जैसा कि आप लोगों का एग्जाम आ रहा है, आप लोगों को मॉक टेस्ट देने होंगे, तो मॉक टेस्ट भी हमारे यहाँ पर आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है Embibe के एप्लीकेशन पे। प्ले स्टोर में जाइए और Embibe एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। यहाँ पर मॉक टेस्ट की खासियत यह है कि आपका रिजल्ट जो होता है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड आता है, जो कि आपको सजेस्ट करता है कि आपने जो आज का पेपर किया था, टाइम टेकन किया था, इवन एक क्वेश्चन पर भी आपको बताएगा कि ये क्वेश्चन आपने जल्दी सॉल्व कर दिया है, ये क्वेश्चन आपने टाइम लेके सॉल्व किया है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएगा कि आप किस पर्टिकुलर पार्ट में स्ट्रांग है, किस पर्टिकुलर पार्ट में आप वीक हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने टेस्ट को कस्टमाइज करें, जैसे आप चाहते हैं कि आज आपके जीएस में जो है हिस्ट्री के क्वेश्चंस ज्यादा हों, तो आप अपने सेट को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सबसे अच्छी खूबसूरती है हमारे यहाँ, जो कि आप अपने टेस्ट को कस्टमाइज अपने अनुरूप कर सकते हैं। जैसे आप अगर मान लीजिए एग्जाम से दूर हैं तो आप अपने टेस्ट को इजी बना सकते हैं, और जैसे जैसे आप एग्जाम के पास आ रहे हैं, इजी, मॉडरेट और हार्ड टेस्ट अपने आप डिजाइन कर सकते हैं। तो आज ही Embibe के एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। और जितने भी बच्चे हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं उन सभी से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Embibe अचीव डिफेंस एग्जाम, ठीक है, ताकि आप लोगों को हम लोग पीडीएफ प्रोवाइड कर सकें और क्लास स्टार्ट होने से पहले आप लोगों को क्लास का लिंक प्रोवाइड कर सकें। तो आज की क्लास मैं यहीं पे खत्म करता हूं। Bye bye, take care, all the best. मुलाकात होगी 7 पीएम की क्लास पे। तब तक पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, कीप Embibing.